नमस्कार बिस तक देख रहे आप और मैं हूँ आपके साथ तन्वी सिन्हा सुनील शेटी की बेटी अक्टरस अतिया शेटी और भारतिय क्रिकेट टीम के खिलाडी केल राहुल 23 जन्वरी को शादी के बंधन में बंध गए उसके बाद से ही दोनों की शादी इंटरनेट पर चाय हुई है कपल की वेडिंग फोटोज और विडियोज सोशल मीडिया पर वारल हो रही है क्रिकेट जगर से लेकर बॉलिवूड इंडरस्ट्री तक चर्चा का विशय बनी इस शादी को लेकर एक और खबर खूब सुर्किया बटो रही है वो है शादी में आतिया और केल को मिलने वाले करोडों रुपए के बेडिंग गिप्स रिपोर्ट्स की माने तो नए नवेले जोड़े को दोस्तों और रिश्यदारों की तरफ से काफी महंगे महंगे गिफ्ट्स मिले है आगे जानेंगे इन गिफ्ट्स के बारे में उससे पहले आपको बता दे विस सक पर एक परवरी से बजट कबरिज में जुडिये क्या इंकम टैक्स की बेसिक एक्जेंशन लिमिट पाच लाक रुपे तक होगी आप अपनी राय हा या ना में दर्श करवा सकते हैं प्रोवो पर जो हमारे ओपीनियन पार्टर है लिंक डिस्क्रिप्शन में है दरसल अतिया शेटी और केल राहुल ने 23 जनवरी को सुनील शेटी के खंडाला वाले फार्म हाउस पर साथ फिरे लिए इस कपल की शादी के दौरान सिर्फ परिवार के लोग और करीबी दोसी शामिल हुए थे चलिए अब जानते हैं कि कपल को किसने और क्या गिफ्ट दिया मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो सुनील शेटी ने अपनी बेटी और दमाद को मुंबई में एक लगजूरियस अपार्टमेंट गिफ्ट किया है जिसकी कीमत करीब 50 करोड रुपे बताई जा रही है लिस्ट में अगला नाम सुनील शेटी के करीबी दोस्त सल्मान खान का है सल्मान ने कपल को काफी महगा तौफा दिया है सल्मान ने अतिया और राहुल को एक करोड 64 लाक रुपे की ब्रैंड न्यू लक्शरी ओडी कार गिफ्ट की है जैकी श्रॉफ का तौफा भी काफी खास है जैकी ने अतिया को चुपाड वॉच्श कंपनी की 30 लाक रुपे की घडी गिफ्ट की है जो एक स्विर्जिलांड का ब्रांड है वहीं अतिया के वन ओफ दे बेस्ट फ्रेंड्स में से एक अरजुन कपूर ने अतिया को डायमंड का ब्रेसलेट गिफ्ट किया है जिसकी कॉस्ट डेड़ करोड रुपे बताई जा रही है मीडिया रिपोर्ट की माने तो शादी के मौके पर टीम इंडिया की पूरु कप्तान विराट कोहली ने न्यूली वेड़ेड कपल को दो करोड 17 लाख रुपे की BMW कार गिफ्ट में दी है इसके लावा पूरु कप्तान MS धोनी ने भी काफी महगा गिफ्ट दिया है हम सभी जानते हैं कि धोनी बाई के बहुत शौकीन है ऐसे में धोनी ने शादी में शरीक होकर कावसा की निंजा बाई गिफ्ट की है इस बाई की कीमत करीब 80 लाख रुपे है बता दे अतिया और राहुल ने 4 साल तक डेट करने के बाद शादी की है दोनों का परिवार करनाटक से ही समन्द रखता है अतिया की बात करें तो आक्टरस ने अपने करियर में 4 फिल्में की है सलमान खान के प्रोडक्शन तले बनी फिल्म हीरो में उन्होंने डेब्यू किया था दोनों की नेटवर्ट की बात करें तो अतिया की नेटवर्ट 29 करोड उपए है वही केल राहूल सालाना 30 करोड उपए कमाते हैं अगर आपको हमारे इस वीडियो में दीगर जानकारी पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरू करें साथी बिजर जहत की खबरों से अपडेटेड रहने के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहें विस्ता